नमस्कार, मैं हूं सुप्रिया सिंह, आप देख रहे हैं द भारत खबर। दिल्ली में अगले हफ्ते कक्षा छठी से आठवीं तक के बच्चों को स्कूल भेजे जाने पर फैसला हो सकता है। दिल्ली सरकार इस बारे में गंभीरता से विचार कर रही है। इस बारे में इसी सप्ताह के अंत तक होने वाली दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की बैठक में फैसला लिया जाएगा। दिल्ली में स्कूल खोलने को लेकर बनी विशेषज्ञ समिति ने तीन चरणों में स्कूलों को खोलने की सिफारिश की थी, जिसके आधार पर नवीं से बारहवीं के स्कूल खोल दिए गए हैं। अगले चरण यानी छठी से आठवीं कक्षा के स्कूल खोलने को लेकर दिल्ली सरकार जरूरी फीडबैक ले रही है, जिसमें अभिभावक माध्यमिक कक्षाओं को भी शुरू किए जाने पर सहमति जता रहे हैं। इसे आधार बनाकर सरकार फैसला लेगी। उधर उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने भी इस बारे में रविवार को संकेत दिए हैं। उन्होंने पूछे जाने पर कहा कि बहुत से अभिभावक माध्यमिक स्कूल खोले जाने की मांग कर रहे हैं। दिल्ली में फिलहाल नवीं से बारहवीं तक के स्कूल खोल दिए गए हैं। इसके लिए एसओपी तय की गई है, जिसके तहत छात्र छात्राओं को अभिभावकों की अनुमति के बगैर स्कूलों में प्रवेश नहीं दिया जा रहा है। इतना ही नहीं, सिर्फ पचास फीसद छात्र क्षमता के साथ स्कूल खोले जा रहे हैं। जिन छात्र छात्राओं को स्कूल आना है, वे अभिभावकों से एक शपथ पत्र लिखवा कर ला रहे हैं। वहीं दिल्ली के कंटेनमेंट जोन में रहने वाले छात्रों, शिक्षकों और कर्मचारियों को स्कूल आने की अनुमति नहीं है। सबसे बड़ी राहत की बात यह है कि कंटेनमेंट जोन में रहने वाले छात्रों, शिक्षकों या कर्मचारियों को स्कूल आने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। स्कूल में स्टूडेंट्स और टीचर्स को हर समय मास्क लगाना ज़रूरी है। इसके साथ ही छात्र छात्राएं खाना भी साथ में शेयर नहीं कर रहे हैं। स्कूल खोले जाने के लिए जो एसओपी तय की गई है, उसका सभी स्कूल कड़ाई से पालन कर रहे हैं। आप देख रहे हैं द भारत खबर। हमारी बाकी खबरों को देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। नमस्कार।